जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। आज का जो हमारा वीडियो है, ये वीडियो उन बच्चों के लिए है जिन बच्चों ने CRPF paramedical staff 2020 की परीक्षा के लिए आवेदन किया है और फिजिकल क्वालिफाई कर लिया है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग रीजनिंग का मास्टर वीडियो देखने वाले हैं। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए है, तो वीडियो को कंप्लीट बिना स्किप के पूरा जरूर देखिए, क्योंकि रीजनिंग से ये मान के चलिए करीब 10 से 15 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण, मैं बार बार बोल रहा हूं। आज का टारगेट रहेगा इस वीडियो का 200 लाइक का। यदि इस वीडियो पर 200 लाइक आते हैं तो मैं कोशिश करूंगा कि मैं आप लोगों के लिए रीजनिंग का मास्टर वीडियो का दूसरा पार्ट लाऊं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही में आपके बेल आइकॉन होगा उसको भी दबा लें, इससे आने वाली सारी नई वीडियो नोटिफिकेशन आपसे लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी।
फाइंड आउट करना है, यहाँ पे करना है। ओके, तो कैसे करेंगे? तो दोस्तों देखिए चार, ये चार दिख रहा है, चार के सामने आपको क्या दिख रहा है, चौंसठ। जैसा कि पता है दोस्तों चार का क्यूब क्या होता है, चौंसठ। ओके, यहाँ से ये पता चलता है। अब देखिए सात के सामने क्या है, तो सात का क्यूब क्या होता है, तीन सौ तैंतालीस। तो यहाँ से सात का क्यूब हो गया तीन सौ तैंतालीस, ये चौंसठ। अब देखिए दोस्तों ये आ रहा हमारा ग्यारह। अब हमें क्या करना पड़ेगा, जब चार का क्यूब किया, सात का क्यूब किया, अब हमें ग्यारह का क्यूब करना पड़ेगा। तो ग्यारह का क्यूब क्या होता है, तेरह सौ इकतीस। तो option D is right answer हमारा हो जाएगा तेरह सौ इकतीस। चलिए अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन बनता है दोस्तों, तो हमें यहाँ पर मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है। तो दोस्तों ये भी क्वेश्चन लगभग वैसा ही लगेगा, बट इसमें क्या होगा, गुणा करना पड़ेगा। ओके, तो दोस्तों देखिए इस ये आपको पाँच दिख रहा होगा, पाँच के सामने क्या है, दस, मतलब पाँच में अगर दो का गुणा करें तो कितना हो जाता है, दस। अब देखिए सात के सामने क्या है, चौदह, सात में दो का गुणा किया हमें मिल गया चौदह। ओके, अब देखिए नौ के सामने क्या आएगा ये निकालना है। तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है, तो अगर नौ में दो का गुणा करें तो कितना हो जाता है, अठारह। तो option D is right answer. Okay, तो दोस्तों अगला क्वेश्चन हमारा बनता है कि ऐसा क्वेश्चन दिया हुआ है। ओके, स्क्रीन पर थोड़ा सा जूम कर देते हैं जिससे आपको दिख जाए। ओके, तो यहाँ पर हमें मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है। तो दोस्तों कैसे करेंगे, तो सबसे पहले आपको एक बात ध्यान रखनी है, चौंसठ, इक्यासी और थर्टी सिक्स ये किसी ना किसी संख्या के स्क्वायर हैं। तो हमें स्क्वायर बनाना पड़ेगा। कैसे, देखिए तीन प्लस पाँच करेंगे तो कितना आएगा, आठ, और आठ का स्क्वायर क्या हो जाएगा, चौंसठ, तो मिल गया। अब आते हैं पाँच प्लस चार करें, पाँच प्लस चार करें तो नौ, और नौ का स्क्वायर कर दें तो कितना मिल जाता है, इक्यासी, यहाँ से मिल गया। अब इन दोनों की बारी, दो प्लस छः करते हैं तो छः, और छः का स्क्वायर करते हैं हमें मिल जाता है छत्तीस, तो ये छत्तीस मिल गया। अब हम लोग ये करेंगे, छः प्लस चार is equal to ten, और टेन का स्क्वायर करेंगे तो हंड्रेड, तो यहाँ पर क्या आएगा क्वेश्चन मार्क की जगह हंड्रेड। तो option C is right answer, hundred हमारा आंसर हो जाएगा। देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन था, बट देखने में कठिन लग रहा था और आपने चुटकियों में सॉल्व कर लिया। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा होगा, तो हमें यहाँ पर मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है। ओके, तो सबसे पहले आपको एक बात ध्यान रखनी है, तीन सौ तैंतालीस, सत्ताईस सौ चौवालीस और दो सौ सोलह, ये जो है किसी ना किसी संख्या का इस रूट क्यूब है। ओके, तो कैसे करेंगे? तो दोस्तों देखिए तीन सौ तैंतालीस को कैसे बनाएंगे, सबसे पहले ये देखते हैं। देखिए सबसे पहले नौ में से दो घटा दें अगर, कितना आएगा सात, और सात का क्यूब क्या होता है तीन सौ तैंतालीस, जो कि हमें मिल गया। अब इसमें आते हैं बारह और छब्बीस में, तो छब्बीस में से बारह अगर घटा देते हैं तो हमें कितना मिलता है चौदह, और चौदह का क्यूब क्या हो जाएगा सत्ताईस सौ चौवालीस। ओके, तो चौदह का क्यूब क्या होता है सत्ताईस सौ चौवालीस, ये भी हमें मिल गया और ये रूल भी सेटिस्फाइड कर गया। अब क्या करते हैं, आठ में से दो घटाएंगे, आठ में से दो घटाए तो छः, छः का क्यूब क्या होगा दो सौ सोलह, तो हमें यहाँ पर भी दो सौ सोलह मिल गया। अब हमें यहाँ पे निकालना क्वेश्चन मार्क, तो कैसे करेंगे, बाईस से दस घटाएंगे तो बारह, और देखिए बारह आया यहाँ पे, बाईस से दस घटाने पर थोड़ा सा साफ करते हैं, बाईस से दस घटाएंगे तो कितना आएगा बारह, और बारह का क्यूब करेंगे तो कितना आएगा, तो ये हो जाएगा सत्रह सौ अट्ठाईस। ओके, तो ऑप्शन में दिया हुआ है option D is right answer. Answer क्या हो जाएगा ऑप्शन डी सत्रह सौ अट्ठाईस। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पे हमें मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले पहला वाला फिगर हम लोग सॉल्व करेंगे, कैसे करेंगे तो दोस्तों देखिए ये चौंसठ है, ये छत्तीस है, ये उनचास है। आपको देखने से ही लग रहा होगा ये किसी न किसी संख्या का स्क्वायर है। तो आठ के देखिए चौंसठ किसका होता है आठ का, और उनचास किसका होता है सात का, और छत्तीस किसका होता है छः का, और तीनों को ऐड कर दीजिएगा तो कितना आ जाएगा हमारा ट्वेंटी वन। ओके, तो इससे ये वाला पोर्शन सॉल्व हो गया। अब ये वाला यहाँ पे हमें निकालना कैसे करेंगे, तो दोस्तों देखिए एक सौ इक्कीस किसका होता है ग्यारह का, और ग्यारह और हंड्रेड किसका होता है टेन का, और ये इक्यासी किसका होता है नौ का। अब हम लोग इसको जोड़ देंगे, कितना आएगा तो ये इक्कीस, इक्कीस नौ थर्टी। ओके, कितना आएगा थर्टी, तो option B is right answer. तो दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है इसी प्रकार का, थोड़ा सा सिंपल सा है। यहाँ पे हमें मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम लोग फिगर फर्स्ट को सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों देखिए मतलब ये चौदह दिया, ये बारह दिया, ये सात दिया, ये तीन दिया, और ये हमारा क्या लग रहा है टोटल योग के बराबर, देखने ही सही लग रहा है। चौदह में बारह अगर ऐड करते हैं तो कितना होगा छब्बीस, छब्बीस में तीन ऐड करेंगे उनतीस, और उनतीस में सात ऐड करेंगे तो हमारा छत्तीस। देखिए मिल गया।
देखिए चारों को ऐड करने पर हमारे किसके बराबर हो जाता है, छत्तीस के बराबर। ओके, तो इसमें भी तो होगा, चारों को ऐड कर दो, किसके बराबर कर देंगे, चौवन के बराबर। ओके, तो नौ प्लस इलेवन प्लस ये क्वेश्चन मार्क की जगह हम लोग एक्स मान लेंगे, प्लस सोलह is equal to कितना टोटल है, चौवन, तो चौवन के बराबर हो जाएगा। ये देखिए नौ नौ ग्यारह कितना होता है, बीस, और बीस सोलह कितना होता है, छत्तीस, मतलब छत्तीस प्लस एक्स is equal to चौवन, तो एक्स is equal to चौवन माइनस छत्तीस, तो चौवन में से छत्तीस जाएगा तो कितना बचेगा, अठारह। ओके, आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन है अठारह, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अठारह। ओके, अगला क्वेश्चन आपको देखने में लग रहा होगा कठिन है, बट बहुत सिंपल है। यहाँ पे हमें मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है, तो सबसे पहले पहले दूसरे फिगर को सॉल्व करेंगे। देखिए दोस्तों ये चौबीस है, ये सबसे बड़ी संख्या, हमें मतलब इसको निकालना है, ये चौबीस कैसे बना और ये चार कैसे बना, तो और यहाँ पे हमें निकालना है। ओके, तो पहले फिगर के लिए अगर चार का मल्टीप्लाई तीन में करें बारह, और बारह का मल्टीप्लाई दो में करें तो चौबीस मिल गया। अब इसी प्रकार दो का मल्टीप्लाई माइनस दो का दो में करें तो माइनस दो का दो में अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो माइनस का दो, फिर माइनस के दो में एक माइनस एक का मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आएगा, दो। ओके, मैंने थोड़ा सा गलत कर दिया, देखिए माइनस दो का दो में मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का चार, और माइनस के चार में माइनस एक का मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो एक, तो ये चार हो जाएगा। ओके, आंसर हमारा ये मिल गया चार। इसी प्रकार हम लोग इसमें करेंगे, जीरो का मल्टीप्लाई छः में करेंगे जीरो, और जीरो का फिर पाँच में करेंगे जीरो, मतलब option D is right answer zero. अगला क्वेश्चन है आठवां, यहाँ पे हमें मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है, तो कैसे करते हैं दोस्तों। तो गाइस देखिए हम लोग एक एक कॉलम को लेकर चलेंगे, स्तंभ को लेकर चलेंगे। ओके, तो पहले स्तंभ के लिए क्या करेंगे, देखिए आठ हमें बनाना है, कैसे करेंगे, अगर दो का मल्टीप्लाई चार में कर देंगे, पहले का मल्टीप्लाई तीसरे में, ओके टू का मल्टीप्लाई फोर में किया तो हमें आठ मिल गया। इसी प्रकार दूसरे में देखिए, पहले का तीसरे में कर दिया, मतलब जो पहले में अप्लाई किया था वो दूसरे में भी अप्लाई करते हैं, तो सोलह चक्कू चौंसठ ये भी मिल गया। अब जो दो मिल गए तो हमें तीसरा सेम हो जाएगा, दो का मल्टीप्लाई चार में कर देंगे तो हमारा आ जाएगा आठ। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा हमारा आंसर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आपको सिंपल है क्वेश्चन, यहाँ पे हमें मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है, तो कैसे करते हैं देखिए दोस्तों मैं बताता हूँ। क्वेश्चन दिया हुआ है तो हम लोग एक एक कॉलम को लेके चलेंगे। ओके, जो सबसे बड़ी संख्या होती है उसी को निकालना पड़ता है। ओके, तो दोस्तों देखिए इन तीनों चीज़ों से हमें 112 बनाना है, कैसे करेंगे, सात का मल्टीप्लाई आठ में करते हैं, सात आठ छप्पन, और छप्पन का मल्टीप्लाई दो में तो हमें 112 मिल जाता है। देखिए सात का मल्टीप्लाई आठ में छप्पन, और छप्पन का मल्टीप्लाई दो में तो 112। ओके, देन अगेन इसी प्रकार सेकेंड कॉलम में करेंगे, पाँच का मल्टीप्लाई चार में ट्वेंटी और ट्वेंटी का में मल्टीप्लाई आठ का करेंगे तो एक सौ साठ, यहाँ से हमें एक सौ साठ मिल गया। ओके, अब यही तरीका हम लोग इसमें अपनाएंगे तीसरे वाले में। जैसा कि आपको देखने से लग रहा होगा कि इन तीनों का जो गुणा किया हुआ है वो इसके बराबर है और इन तीनों का गुणा किया वो इसके बराबर है, तो इन तीनों का भी गुणा भी तो इसके बराबर होगा। तो क्या करेंगे, इसकी जगह हम लोग क्वेश्चन मार्क की जगह एक्स मान लेंगे, तो तीनों का मल्टीप्लाई हम लोग करते हैं, three into nine into x किसके बराबर हो जाएगा, एक सौ बासठ के। ओके, तो एक सौ बासठ देखिए कटता है कि नहीं, तीन से काट के देखते हैं, तीन पाँच पंद्रह, तीन चक्कू बारह, ये नौ से काटेंगे छः, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी छः। तो option B is right answer six. अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पे हमें मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है, तो कैसे करेंगे? तो हम लोग पहले वाले स्तंभ को लेकर चलते हैं, चौवन बनाना है, अगर चालीस में तीस ऐड कर देंगे तो हमारा सत्तर हो जाता है, तो किसी प्रकार से चौवन नहीं बन रहा है। तो हम लोग क्या करते हैं, एक एक पंक्ति को लेकर चलते हैं, ये वाली, फिर ये वाली, फिर ये वाली। सबसे पहले देखिए चालीस में अगर बत्तीस ऐड करते हैं तो हमारा मिल जाता है बहत्तर। ओके, और बहत्तर से हमें बारह बनाना है, तो क्या करेंगे, अगर छः का डिवाइड कर दें, बहत्तर में छः का भाग दे दें तो हमें मिल जाता है बारह। ओके, तो हमें सबसे पहले क्या करना है, इसी पर आ जाना है और छः का डिवाइड कर देना है, ये हमें मिल जाएगा। Then again तो देखिए दूसरे में तीस प्लस चौबीस कितना होता है, चौवन, और चौवन में किसका डिवाइड करें, छः का, तो हमें नौ मिल जाता है। इसी प्रकार जो हमारा लास्ट में आया, यहाँ पे निकालना है, कितना ऐड करना पड़ेगा कि नब्बे मिल जाए। तो दोस्तों देखिए ऊपर देखिए चालीस और बत्तीस का योग कितना था, बहत्तर, और तीस और चौबीस का योग था चौवन, तो यहाँ पर भी तो इसका योग इतना होगा। तो चौवन प्लस क्वेश्चन मार्क की जगह एक्स मान लेंगे, is equal to नब्बे के बराबर है। तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, नब्बे माइनस चौवन, तो हमें कितना मिल जाएगा, तो दस में से चार गए छः और आठ में से पाँच गए तीन, तो छत्तीस हमारा आंसर हो जाएगा। ओके, छत्तीस यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा, option B is right answer. Okay, अगला क्वेश्चन आपको ये दिख रहा होगा, तो हमें यहाँ पर मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है। तो दोस्तों हम लोग एक एक कॉलम को लेकर चलेंगे जिससे हमारा क्वेश्चन को सॉल्व हो जाएगा। तो पहले कॉलम में आते हैं, तो हमें ये सबसे बड़ी संख्या बत्तीस है, तो हमें बत्तीस बनाना है, तो कैसे बनाएंगे? देखिए अगर तीनों का मल्टीप्लाई कर दें दो चार छः का, तो कितना हो जाएगा, दो चाकू आठ, आठ और आठ छंग अड़तालीस हो जाएगा, तो हमारा बत्तीस नहीं बन रहा है। तो क्या करते हैं, देखिए दो को छः में ऐड कर देते हैं, तो टू प्लस सिक्स कितना हो जाता है, आठ, और ये जो चार है इसका मल्टीप्लाई आठ में कर देते हैं तो बत्तीस मिल जाता है।
ओके, आपको ट्रिक समझ में आई? पहले और तीसरे को ऐड कर दो और दूसरे का मल्टीप्लाई कर दो। यही तरीका हम लोग दूसरे वाले कॉलम में लगाते हैं। तो तीन का तीन और सात कितना होता है? दस, और दस में पाँच का मल्टीप्लाई कर दो, हमें मिल जाता है पचास। ओके, देन अगेन आठ में बारह को ऐड किया बीस, बीस में दस का मल्टीप्लाई कर दिया, हमें मिल गया दो सौ। तो option A is right answer, दो सौ हो जाएगा। क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पे मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है, तो एक एक कॉलम को लेके चलते हैं। ओके, तो पहले कॉलम को लेके चलेंगे हम लोग सबसे पहले। तो दोस्तों देखिए क्या लग रहा है, आपने सोचा होगा हमें इक्कीस बनाना है, सबसे बड़ी संख्या इक्कीस है, इसको बनाना कैसे बनाएंगे? तो आपने कहा आठ अठारह में तीन जोड़ दिया तो हमें इक्कीस मिल गया, बट आगे नहीं लागू होगा। इक्कीस में नौ जोड़ा हमें छब्बीस मिल रहा है, नहीं मिल रहा है। तो दूसरा तरीका अपनाते हैं। देखिए छः में अगर तीन को घटा दें, ओके, तो कितना मिलता है तीन, और तीन को अठारह में ऐड कर दें तो कितना मिलता है ट्वेंटी वन मिल गया। इसी प्रकार इसमें करते हैं, नौ में से चार गए पाँच, और पाँच में इक्कीस को ऐड कर दिया तो छब्बीस। इसी प्रकार इसमें आठ में से तीन गया पाँच, और पाँच में ये ऊपर वाला चौबीस जोड़ दिया तो हमें मिल गया उनतीस। तो option D is right answer. अगला क्वेश्चन है तेरहवां, तो हमें यहाँ पर मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है। देखिए दोस्तों एक बात मैं बता देता हूँ कि मिसिंग नंबर के क्वेश्चन को करने से पहले आपको एक बात पता होनी चाहिए कि जो सबसे बड़ी संख्या होती है जैसे कि बत्तीस, चौबीस, सत्तर, उसी को बनाना पड़ता है कि वो कैसे बनाए। ओके, तो इसमें हम लोग कॉलम को लेके नहीं पंक्ति को लेके चलेंगे, ये वाली। ओके, ये, फिर इसके बाद ये, फिर तीसरा, फिर चौथा। तो सबसे पहले पहले वाले में हम लोग करते हैं। <clears throat> तो क्या करते हैं, हमें बत्तीस बनाना है। तो क्या करेंगे दोस्तों, देखिए चार का मल्टीप्लाई तीन में कर दिया तो बारह, बारह का मल्टीप्लाई दो में कर दिया, फिर कितना हो गया चौबीस। देखिए चार इंटू थ्री इंटू टू, इन तीनों का मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें मिल जाता है चौबीस, और चौबीस में ये जो लास्ट वाला है आठ, इसको ऐड कर देंगे तो हमें थर्टी टू मिल जाता है। ओके, यही पैटर्न अगर सेकंड वाले में फॉलो हो जाता है तो हमारा आंसर आ जाएगा। ओके, पाँच का मल्टीप्लाई तीन में, तीन का मल्टीप्लाई एक में, तो पाँच तीन पंद्रह, और पंद्रह में नौ ऐड कर देंगे, कितना आ जाएगा चौबीस। पैटर्न फॉलो कर गया। अब हम लोग तीसरे वाले में अप्लाई करेंगे यही। देखिए सात या इक्कीस, इक्कीस या तिरसठ, और तिरसठ में सात ऐड कर दिया सत्तर। ओके, अब चौथे वाले में दो का नौ में मल्टीप्लाई करेंगे अठारह, अठारह चक्कू अठारह चौक बहत्तर, और बहत्तर में अगर बारह ऐड कर दें ये वाला कितना हो जाएगा दस ये बयासी चौरासी। Okay, option B is right answer. Okay, तो हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पे चौरासी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों चौदहवां, यहाँ पे हमें मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है तो कैसे करेंगे? तो दोस्तों देखिए, क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले जो सबसे बड़ी संख्या होती है उसको ही बनाना पड़ता है सबसे पहले। ये बात आपको गांठ बांध के रख लेनी है। तो सबसे पहले हम लोग पहले कॉलम को लेकर चलेंगे, उसके बाद सेकंड को, फिर थर्ड को। ओके, समझते हुए तो हमें पहले कॉलम में उनचास बनाना है। क्या करेंगे? आपने कहा नौ का पाँच में मल्टीप्लाई कर दो पैंतालीस, और पैंतालीस में छः ऐड कर दो, बट नहीं बन रहा है। ओके, तो क्या करते हैं, नौ का मल्टीप्लाई छः में कर देते हैं, मतलब पहले का मल्टीप्लाई तीसरे में कर देते हैं, नौ छः के चौवन। ओके, और जो सेकंड वाला पाँच है इसको इससे घटा देते हैं, तो कितना मिल जाता है हमें उनचास। ओके, तो यहाँ से हमें उनचास मिल गया। यही तरीका हम लोग सेकंड वाले में फॉलो करते हैं। अगर सेकंड वालों में फॉलो कर जाता तो तीसरा वाला भी ऐसे ही हो जाएगा। तो सात का मल्टीप्लाई आठ में करते हैं तो छप्पन, और छप्पन में ये चार हटा घटा दें तो हमें मिल जाता है बावन। ओके, मिल गया। अब यही पैटर्न हम लोग तीसरे वाले में करेंगे। चार का मल्टीप्लाई क्वेश्चन मार्क में करेंगे, फिर इसको घटा देंगे इससे, तभी तो हमें ये मिल रहा था। जैसे कि देखिए छः का मल्टीप्लाई नौ में किया है, नौ का मल्टीप्लाई छः में किया था और उसमें पाँच घटा दिया था, तो हमें ये मिल रहा था टोटल योग के बराबर। तो इसमें भी यही करेंगे, चार का मल्टीप्लाई क्वेश्चन मार्क में एक्स मान लेंगे, क्वेश्चन मार्क की जगह एक्स मान लेंगे। ओके, तो चार का मल्टीप्लाई क्वेश्चन मार्क में किया और माइनस तीन कर दिया, माइनस तीन और किसके बराबर हो गया, पच्चीस के बराबर। ओके, तो ये हो जाएगा four x is equal to पच्चीस प्लस तीन, पक्षांतर करेंगे तो फोर एक्स इक्वल टू अट्ठाईस, तो चार साते अट्ठाईस, ये कट जाएगा, तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, ऑप्शन बी। तो यहाँ आ जाएगा सात। अगला क्वेश्चन आपको दोस्तों लग रहा होगा सिंपल है बट लेंदी है, मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा। तो यहाँ पे हमें मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है। तो जो सबसे बड़ी संख्या होती है भाई हमें निकालना पड़ता है। तो यहाँ से ये कंफर्म हो गया कि यहाँ से एक पंक्ति ये लेकर चलेंगे, यहाँ से ये और यहाँ से ये। तो पहली पंक्ति में हमें बाईस बनाना है, तो कैसे बनाएंगे? आपने कहा दस में चार का मल्टीप्लाई कर दें तो बाईस बन जाएगा, नहीं बनेगा। तो दोस्तों देखिए दूसरा तरीका बताते हैं। तो क्या करना है आपको, चार का बाईस में ऐड कर देना है, मतलब जोड़ देना है, बाईस में चार ऐड कर देना है, तो कितना मिल जाता है छब्बीस, और छब्बीस में जो ये दस है ओके इसको घटा देना है, तो छब्बीस माइनस दस is equal to सोलह, तो ये सोलह के बराबर हो गया। ओके, तो पहले के लिए क्या हो गया सोलह। अब दूसरे कॉलम को लेके चलते हैं, कॉलम को नहीं पंक्ति को लेकर। देखिए आठ में चौदह जोड़ा कितना मिला, एट प्लस चौदह, और उसमें से पाँच घटा देंगे कितना होगा, तो आठ और चौदह कितना होता है बाईस, बाईस में से पाँच घटाया कितना हो जाएगा सत्रह। आपको देखने से लग रहा है ऊपर वाले में ही आया था सोलह, उसके बाद सत्रह, मतलब सीरियल वाइज ही आ रहा है ये सब क्रियाक्रम करने के बाद। तो नीचे वाले में क्या आएगा अठारह। ओके, देखने से ही मिल जाता है। यहाँ पे हमारा क्या हो जाता है अठारह। ओके, तो कैसे निकालते हैं, यहाँ पे जो निकालना है वो हमें निकालना है वो, बट जो काम किया था जैसे देखिए बाईस में से बाईस में चार ऐड किया था, कितना आया था छब्बीस, और छब्बीस में दस घटा दिया था तो हमारा मिल रहा था टोटल सोलह, जो कि छिपा हुआ है, और इसमें भी छिपा हुआ है, सेकंड वाले में भी छिपा है। तो सेकंड वाले में सोलह सत्रह आ रहा था, तो ऑब्वियसली आपको तीसरे वाले में अठारह आना चाहिए छिपा हुआ। तो कैसे करेंगे, दस में इसको ऐड कर देंगे क्वेश्चन मार्क को। क्वेश्चन मार्क की जगह हम लोग क्या करेंगे, एक्स मान लेते हैं, दस प्लस एक्स और माइनस तीन कर देते हैं, और माइनस तीन। तो हमें पता है छिपा हुआ योग कितना आ रहा था घटाने या जोड़ने पर, पहले में सोलह आया था, दूसरे में सत्रह आया था, इसमें कितना आएगा अठारह, तो ये हमारा अठारह के बराबर हो जाएगा। Then again दस में से तीन के सात, तो सात plus x equal to अठारह, तो एक्स इक्वल टू अठारह माइनस सात, तो हमारा इलेवन हो जाएगा। ओके, तो option C is right answer, option C eleven हमारा आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सोलहवां। तो हमें यहाँ पे मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है। तो सबसे बड़ी संख्या इसमें तेरह है, इसमें इकतालीस है। तो इसमें हम लोग कॉलम लेके चलेंगे, पहला दूसरा फिर तीसरा। तो यहाँ पे पहले हम लोग पहले कॉलम को सॉल्व करते हैं। ओके, तो कैसे करते हैं सबसे पहले आपको ये बताता हूँ। तो क्या करेंगे दोस्तों, हमें तेरह बनाना है दो और तीन से, कैसे भी बना सकते हैं। अगर दो का स्क्वायर कर दें और तीन का स्क्वायर कर दें तो कितना कितना आ जाता है, चार और नौ। तो चार और नौ को आपस में ऐड कर देते हैं तो हमें तेरह मिल जाता है। ओके, तो ये कंडीशन पहले वाले में फॉलो कर गई। अब लास्ट वाले में करके देखते हैं, क्योंकि सेकंड वाले में हमें निकालना है। तो यहाँ पे चार है, चार का स्क्वायर कर दिया, और ये पाँच है, पाँच का स्क्वायर करके ऐड कर दिया, तो ये सोलह प्लस पच्चीस कितना हो जाता है, फोर्टी वन। ये हमें मिल गया, कंडीशन सेटिस्फाइड कर गई। अब हम लोग इसमें भी करेंगे, तीन का स्क्वायर करेंगे और ये चार का स्क्वायर करेंगे, ऐड कर देंगे, तो तीन का स्क्वायर बराबर नौ और ये सोलह, तो ट्वेंटी फाइव। ओके, तो option D is right answer. अगला क्वेश्चन दोस्तों ये है, तो यहाँ पे हमें मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है। तो कैसे करेंगे, जो सबसे बड़ी संख्या होती है उसी को निकालना होता है। तो यहाँ देखिए सबसे बड़ी चौबीस है, यहाँ पे उनतालीस है, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है। ओके, तो क्या करते हैं हम लोग कॉलम को लेके चलेंगे, एक एक कॉलम को।
देन अगेन पहले कॉलम के लिए हमें ये चौबीस बनाना है, तो कैसे बनाएंगे? आपने कहा कि बीस में दो ऐड कर दो, बाईस, और फिर दो को ऐड कर दो, ये चौबीस, तो हमारा चौबीस मिल जाता है। ये देखिए कंडीशन इसमें फॉलो करती है कि नहीं, अगर इसमें फॉलो कर जाती तो वो तीसरे में भी फॉलो कर जाएगी। आप कहोगे तीस में तीन ऐड करो तैंतीस, और तैंतीस में फिर तीन ऐड करो तो छत्तीस, तो यहाँ पे तो उनतालीस है, बट ये कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं कर रही है। ओके, तो क्या करना है आपको मैं बता देता हूँ दोस्तों। ये बीस है, बीस में दो का डिवाइड कर देना है ये वाला, और प्लस टू कर देना है। ओके, दो का डिवाइड करेंगे और जोड़ देंगे। ओके, कितना आएगा, ये यहाँ से कटा दस, दस प्लस दो कितना हो जाएगा बारह, और बारह में फिर दो का मल्टीप्लाई कर देना है तो हमें मिल जाता है चौबीस। क्या किया दोस्तों दोबारा बताते हैं। ये बीस है, बीस में दो का डिवाइड कर देंगे तो कितना आएगा दस, फिर दस में हमें दस से चौबीस बनाना है तो क्या पहले बना लें, दो ऐड कर दो इसमें, फिर कितना हो जाता है बारह, बारह में फिर दो का मल्टीप्लाई कर दो तो हमें मिल जाता है चौबीस। यही शर्त हम लोग इसमें फॉलो करके देखते हैं कि इसमें होता है कि नहीं। तो क्या करेंगे, तीस में जो ऊपर वाला तीन है इससे डिवाइड कर देते हैं तो आ जाता है हमारा दस। अब दस से हमें उनतालीस बनाना है तो कैसे करेंगे, तो सबसे पहले तीन को ऐड कर देंगे, तेरह बना लेंगे, फिर तेरह से उनतालीस बनाना तो तीन का मल्टीप्लाई कर देंगे, उनतालीस हो जाएगा। ओके, तो हमें ये मिल गया। अब यही शर्त हम लोग इसमें भी फॉलो करेंगे। ये लास्ट वाला जो चालीस है इसमें चालीस में इसको डिवाइड कर देंगे चार से, तो चालीस में चार का डिवाइड किया दस, और दस में इसी चार को ऐड कर दिया चौदह। अब चौदह में कितने का मल्टीप्लाई करें, इसमें किया था दोस्तों दो का, इसमें किया था तीन का, तो इसमें कितना करना पड़ेगा चार का, तो चार का मल्टीप्लाई कर देंगे तो चौदह दूनी अठारह, चौदह तीन बारह, चौदह चौको छप्पन। Option D is right answer हमारा हो जाएगा। I hope आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलिए क्वेश्चन दोस्तों है हमारा उन्नीसवां, यहाँ पे मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है। तो दोस्तों आपको मैंने बताया था जो सबसे बड़ी संख्या होती है उसी को बनाना होता है। तो इसमें हम लोग एक एक रो को लेके चलेंगे, पंक्ति को। तो पहली पंक्ति में हमें क्या बनाना है पच्चीस, तो पाँच का पाँच में मल्टीप्लाई कर दिया पच्चीस मिल गया। इसी प्रकार से सेकंड वाले में क्या किया, सात में सात का मल्टीप्लाई उनचास, फिर लास्ट वाला हमारा रह जाता है यहाँ पे, तो ये छः का छः में मल्टीप्लाई कर देंगे छत्तीस, तो option A is right answer हमारा छत्तीस आंसर हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन है दोस्तों बहुत ही सिंपल है, देखने में कठिन लग रहा होगा। यहाँ पे हमें यह क्वेश्चन मार्क है, यहाँ पे मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है। तो दोस्तों मैंने आपको एक तरीका बताया था कि जो सबसे बड़ी संख्या होती है उसी को बनाना पड़ता है। ओके, सबसे पहले तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग कॉलम फर्स्ट को देखेंगे, फिर कॉलम सेकंड को, फिर लास्ट में थर्ड को। तो दोस्तों देखिए छियानवे से हमें देखिए क्या करना है, इक्कीस यहाँ पे बनाना है, यहाँ पे हमें क्वेश्चन मार्क है, तो क्या करेंगे, छियानवे में छः का भाग दे देंगे, क्योंकि हमें बड़े से छोटे की तरफ जाना है, तो भाग ऑब्वियसली आपको पता होगा भाग देना पड़ेगा। तो छः का भाग दिया, हमें कितना मिला, छः एकम छः और छः चरंग छत्तीस, सोलह मिल गया। अब सोलह में जो ये पाँच है ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, इक्कीस। अब इसमें आते हैं, सौ में इस चार का डिवाइड कर देंगे तो कितना होगा, चार दूनी आठ, चार पंजे बीस, ओके पच्चीस, और पच्चीस में इस सात को ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, थर्टी टू। कंडीशन सेटिस्फाइड कर गई। अब इसमें भी यही करेंगे, वन थर्टी टू में छः का डिवाइड कर देंगे तो one thirty two upon six, तो छः दूनी बारह, छः दूनी बारह। अब इस तीन को ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस। तो ऑप्शन है is right answer. I hope आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों इंपॉर्टेंट है, जो कि दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम में पूछा गया है। तो हमें यहाँ पर निकालना मिसिंग नंबर फाइंड आउट, यहाँ पर निकालना है। तो इसमें कुछ नहीं करना है, बस आपको चौदह, इक्कीस, अट्ठाईस, इक्कीस, अट्ठाईस, पैंतीस, ये आपको दिख रहे हैं, ये सात का पहाड़ा है। ओके, तो क्या करना है आपको मैं बता दूंगा। पहले क्या करना है आपको, ये सात का पहाड़ा लग रहा है तो सबसे पहले सात बना लेंगे। देखिए क्या करना है, इस चार को तीन में ऐड कर देते हैं। ओके, कितना हो जाता है, सात। अब हम लोग इतने को देखेंगे। ओके, ये तो यहाँ से सात आ गया हमारा। अब सात में दो का मल्टीप्लाई कर देंगे, हमें चौदह मिल गया। देखिए दोबारा देखिए, इस तीन को चार में ऐड कर देंगे सात, और सात में दो का मल्टीप्लाई कर देंगे चौदह मिल गया। अब फिर तीन का मल्टीप्लाई करते हैं सात में तो इक्कीस मिल जाता है, यहाँ से चौदह। फिर चार का मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें मिल जाता है अट्ठाईस। क्योंकि ये पहली हमारा जो पंक्ति है ये पहले में हुआ। अब देखिए चौदह के बाद डायरेक्ट इक्कीस, मतलब तीन का मल्टीप्लाई हुआ होगा। ओके, तो सात में तीन का मल्टीप्लाई किया तो इक्कीस मिल गया, फिर अट्ठाईस मिल गया चार का मल्टीप्लाई करने के बाद, फिर पाँच का मल्टीप्लाई करने के बाद हमें मिल गया पैंतीस। यहाँ पे दो का मल्टीप्लाई किया था, यहाँ पे तीन का किया था, यहाँ पे ऑब्वियसली आपको किसका करना पड़ेगा, चार का। तो सात का चार में मल्टीप्लाई किया तो अट्ठाईस, यहाँ पे तो एक संख्या आ गई अट्ठाईस, और फिर कंटिन्यूस चलेंगे, सात में पाँच का मल्टीप्लाई किया तो पैंतीस, देखिए पैंतीस मिल गया। फिर सात का छः में मल्टीप्लाई करेंगे तो बयालीस, यहाँ पे बयालीस मिल गया और यहाँ पे पच्चीस मिल गया, सॉरी अट्ठाईस मिल गया। तो अट्ठाईस बयालीस हमारा ऑप्शन बी इस राइट आंसर। क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, तो इसमें हमें यहाँ पे मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है। तो दोस्तों देखिए जो सबसे बड़ी संख्या होती है उसी को बनाना होता है। तो यहाँ पे अट्ठावन है, यहाँ पे अट्ठावन है, यहाँ पे बासठ है, सबसे बड़ी संख्या। तो यहाँ से पता चल गया कि हमें एक एक कॉलम लेके चलना पड़ेगा। ओके, स्तंभ, ओके, तो सबसे पहले क्या करेंगे, ये हमें अट्ठावन बनाना है, तो कैसे बनाएंगे आपको पता होना चाहिए। देखिए सबसे पहले हम लोग क्रियाक्रम करते हैं। तीन का चार में मल्टीप्लाई किया बारह, फिर बारह का पाँच में साठ, साठ से अट्ठावन बनाना है तो साठ में दो का माइनस कर देंगे तो हमें अट्ठावन मिल जाता है। ओके, यहाँ पे दो माइनस किया अट्ठावन मिल गया। इसी प्रकार इन तीनों का मल्टीप्लाई कर देंगे, पाँच छक्का तीस, फिर तीस का दो में मल्टीप्लाई साठ, क्योंकि यहाँ पे माइनस दो किया था, यहाँ पर भी तो माइनस दो करना पड़ेगा, तो माइनस दो कर दिया तो हमें अट्ठावन यहाँ फिर मिल गया। अब हम लोग तीसरे वाले कॉलम में लिखेंगे, आठ का चार में, चार का दो में। ओके, तो आठ गुणे चार गुणे दो, यहाँ से क्या हो जाएगा, आठ चौको बत्तीस और बत्तीस का दो में किया तो चौंसठ, और चौंसठ में दो घटा देंगे तो हमें कितना मिल जाएगा, बासठ। देखिए बासठ मिल गया। अब यही फार्मूला, यही पैटर्न हम लोग चौथे वाले में फॉलो करेंगे, सात गुणे छः गुणे तीन, इन तीनों का मल्टीप्लाई कर देंगे तो सात छंग बयालीस हो जाएगा यहाँ से, तो और बयालीस का हमने दो में मल्टीप्लाई किया तो हमें कितना मिल गया, एक सौ, सॉरी बयालीस का गुणा तीन में कर दिया तो हमें मिला एक सौ छब्बीस, और एक सौ छब्बीस में दो घटा देंगे एक सौ चौबीस। ओके, तो हमें कितना आंसर हो जाएगा, एक सौ चौबीस। देखिए सात का छः में मल्टीप्लाई किया बयालीस, और बयालीस का ये तीन में मल्टीप्लाई किया एक सौ छब्बीस, और सभी में दो घटा रहे तो दो इसमें भी घटा देंगे तो एक सौ चौबीस मिल जाएगा। Option B is right answer. अगला क्वेश्चन है तेईसवां, जो कि एसएससी में पूछा गया है। यहाँ पे मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है, जैसा कि ये बड़ी संख्या, ये बड़ी संख्या, ये बड़ी संख्या, तो यहाँ पे एक एक हम लोग पंक्ति को लेकर चलेंगे। ओके, तो कैसे करेंगे, देखिए दो का, देखिए दोबारा करते हैं, चौबीस का दो में मल्टीप्लाई करते हैं हमें अड़तालीस मिल गया, फिर तीन का नौ में मल्टीप्लाई किया सत्ताईस मिल गया। अब हमें चार का क्वेश्चन मार्क में गुणा करेंगे तो किसके बराबर हो जाएगा, चालीस के बराबर। तो यहाँ क्वेश्चन मार्क की जगह हम लोग एक्स मान लेंगे, तो फोर एक्स इक्वल टू किसके बराबर है, चालीस के, और ये कट गया तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टेन। तो option A is right answer. अगला क्वेश्चन है आपको स्क्रीन पर, यहाँ पे हमें क्वेश्चन मार्क जो लगा है यहाँ पे मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है। तो मैंने आपको बताया था जो सबसे बड़ी संख्या होती है उसी को बनाना पड़ता है। तो यहाँ पे हम लोग एक एक कॉलम लेके चलेंगे। ओके, तो हमें एक सौ उनतालीस बनाना है पहले में, तो इक्यासी में उनचास को ऐड किया, कितना आ जाएगा हमारा, ये टेन, ये वन हासिल लगा, नौ चार तेरह, एक सौ तीस। अब एक सौ तीस यहाँ से तो आ गया दोनों को ऐड करने पर। ओके, अब ये तीसरा वाला भी ऐड कर दो तो हमारा मिल जाता है एक सौ उनतालीस। ये पहले पैटर्न में फॉलो करके आप देखते हैं सेकंड में फॉलो करता है कि नहीं। छत्तीस को सौ में ऐड कर दिया तो एक सौ छत्तीस, और एक सौ छत्तीस को चौंसठ में ऐड कर दिया तो हमारा मिल गया दो सौ। ओके, अब यही पैटर्न इसमें भी फॉलो कराएंगे, तीनों को ऐड कर देंगे तो पच्चीस प्लस छत्तीस प्लस सोलह तो कितना हो जाएगा, सेवेंटी सेवन। तो option B is right answer. अगला क्वेश्चन है पच्चीसवां, तो हमें यहाँ पे मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना पड़ेगा। कैसे करेंगे? एक एक कॉलम को लेके चलेंगे। ओके, तो सबसे पहले आपको एक बात बता देता हूँ, पच्चीस, उनचास, सोलह, छत्तीस, इक्यासी और चौंसठ, ये आपको देखने में किसी ना किसी संख्या का स्क्वायर लग रहे हैं। तो पहले कॉलम को पकड़ेंगे। ओके, ये पच्चीस का स्क्वायर क्या होता है पाँच, और छत्तीस का होता है छः, तो इसको ऐड कर दिया दोनों को तो हमें इलेवन मिल गया। ओके, यही पैटर्न हम लोग सेकंड वाले में फॉलो करा के देखते हैं। उनचास का होता है सात, इक्यासी का होता है नौ, नौ सात कितना होता है सोलह, सोलह मिल गया। अब इसमें भी फॉलो करा देंगे, सोलह किसका होता है चार का, चौंसठ किसका होता है आठ का, तो कितना हो जाएगा बारह। Option A is right answer. अगला क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पर, यहाँ पे मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि जहाँ पे सबसे बड़ी संख्या होती है वहीं पे हम लोग निकालते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे अट्ठारह सबसे बड़ी, यहाँ पे पंद्रह और यहाँ पे ऊपर आठ। तो अगर ऐसा हो तो आप सीधे कॉलम लेके चलने लगे। ओके, देखिए क्या करना है आपको, ये पहले से दूसरे घटा देना है, मतलब आठ से छः घटा देना है तो हमें मिल जाता है दो, और फिर इस दो को ऐड कर देना है तो हमें मिल जाता है चार। यही पैटर्न हम लोग इसमें फॉलो कराएंगे। बारह से पाँच घटा देंगे, कितना आ जाएगा सात, और सात में आठ को ऐड कर देंगे, कितना मिल जाता है पंद्रह। ओके, अब पैटर्न फॉलो हो गया, इसमें भी फॉलो करा देंगे। जैसा कि आपको मैंने बताया था, इन तीनों को घटाने और जोड़ने के बाद हमें क्या मिलेगा अठारह, तो वो अठारह के बराबर हो जाएगा। तो तेरह में से दस घटाया तो हमें मिल गया दस, तीन मिल गया, और तीन में क्वेश्चन मार्क को ऐड कर दिया, क्वेश्चन मार्क की जगह हम लोग मान लेंगे एक्स, जो कि किसके बराबर है अठारह के, तो एक्स इक्वल टू क्या।